हेलो एवरीवन, सुन पा रहे हो तो एक बार मेरे को थम्स अप कर देना। CUET 2022 का ऑफिशियल डिस्कशन आज हम करने जा रहे हैं। क्या Paper Pattern होने वाला है, Syllabus एग्जैक्टली क्या है, डेट्स आपकी कौन-कौन सी रेलेवेंट है। पहली बात तो सारे के सारे मेरे को एक बार थम्स अप कर दो, सुन पा रहे हो तो। मैं रिक्वेस्ट करता हूं हर एक स्टूडेंट से यहाँ पे मेरा व्हाट्सएप नंबर लिख ले, 6397662212। इस व्हाट्सएप पे हाई भेजो, मैं आपको बताऊंगा Syllabus में आपको क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, CUET की तैयारी आप कैसे कर सकते हो। अब हमारे पास सेकेंड अप्रैल से लेकर थर्टीएथ अप्रैल तक CUET 2022 के फॉर्म्स ओपन होंगे और ये मैं नहीं बोल रहा, एनटीए का ऑफिशियल नोटिफिकेशन को मैंने बाइफर्केट किया है, अच्छे से प्रेजेंटेबल मैनर में मैं आपके पास यहां पे लेके आया हूं। समझेंगे कि CUET 2022 आखिर है क्या, क्या-क्या बातें हमें ध्यान में रखनी है। एक बहुत बड़े से ब्रोशर को मैंने कल भी हमारे यूट्यूब चैनल पे एक्सप्लेन किया था। सभी स्टूडेंट्स चैनल को सारे सब्सक्राइब करो और सेशन को लाइक करते रहना, क्योंकि ये जो बातें हैं ऐसी और सारी बातें आपको मिलेंगी इस चैनल के ऊपर। तो सेशन को लाइक करना मत भूलना। इससे क्या होता है, मेरी जितनी भी बनाई हुई वीडियोस हैं, चाहे वो Delhi University है, BHU है, जेएनयू है, IIM Indore, IIM Rohtak है, जितने भी अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स की आप बात करो, वो वीडियोस आपके यूट्यूब फीड पे पॉपअप होनी शुरू हो जाती है। तो इतनी सी दुआ है, इतनी सी ख्वाहिश है कि आप सेशन को लाइक कर दो। एक बार तुम सबके मैं चैट्स पढ़ लूं यहाँ पे। बहुत बढ़िया, स्टार्ट कर रहे हैं, बस दो मिनट में, दो मिनट में और स्टार्ट कर रहे हैं। नंबर बता देता हूं, व्हाट्सएप नंबर लिख लो जी, 639766। देखो अब ये लाइक नहीं कर रहे, मतलब मैंने, मैंने बोल दिया फिर भी लाइक नहीं कर रहे, गलत बात है यार, ये, ये गलत बात है। चलो चलो जी, समझ आ गई बात, बहुत बढ़िया, डन है, डन है, डन है। चलो जी, चलो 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 स्टार्ट करते हैं। Who will conduct CUET? पहली बात तो CUET 2022 की सबको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। CUET 2022 की फुल फॉर्म है कॉमन यूनिवर्सिटीज entrance test. इसका एक ऑफिशियल ब्रोशर एनटीए ने रिलीज किया और वो ब्रोशर मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पे ऑलरेडी डाल चुका हूं। प्लीज उस टेलीग्राम ग्रुप को सारे जाके एक बार देख लेना। समझ आ गई मेरी बात? Common universities entrance test NTA इसको कंडक्ट करवाने वाली है national testing agency, NTA, National Testing Agency has been entrusted with the responsibility of conducted the undergraduate entrance test. Basically ये जो नोटिफिकेशन आई है वो सिर्फ और सिर्फ यूजी प्रोग्राम्स के लिए, अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के लिए, अभी कहीं से लेकर कहीं तक भी पोस्ट ग्रेजुएट की बात नहीं हो रखी। फॉर एग्जाम्पल उन्होंने इतना तक लिख दिया कि सर ये CUET तो है, बट ध्यान से समझना ये क्या है, ये है CUET ब्रैकेट में लिखा हुआ है यूजी, सिर्फ और सिर्फ यूजी के पर्सपेक्टिव से ये बात बोल रहे हैं। ये वही ऑर्गेनाइजेशन है, ये वही ऑटोनॉमस बॉडी है जो आपके पास ऑल इंडिया लेवल पे नीट और जेई एडवांस ऐसे नेशनल लेवल टेस्ट कंडक्ट करवाते आ रही है। CUET 2022 वर्ल्ड का सबसे बड़ा एग्जाम होने वाला है in terms of scale, in terms of number. और इस Paper Pattern को जो मैं अब आपको समझाने वाला हूं वो पहली बार डिस्कस हो रहा होगा। पूरे के पूरे जितने भी इंडियन एजुकेशन सिस्टम है उसके, उसके अंदर आपके पास पहली बार ये Paper Pattern कंडक्ट करवाया जा रहा है। CUET will provide a single window opportunity. आपको समझना पड़ेगा ये एक एग्जाम है जिसके अंदर आपके स्कोर्स आएंगे, स्कोर्स के बेसिस पे आपको एडमिशन दिए जाएंगे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज के अंदर। अच्छा, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज टोटल कितनी है? There are total 45 central universities. उनके नेम मैं आज शाम को, मैं दोपहर को अभी 12 बजे आ रहा हूं, उसके नेम मैं आपको समझाऊंगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हैं, सर ड्रॉपर का क्या होगा, स्ट्रीम चेंज का क्या होगा। एक सेपरेट सेशन ले रहे होंगे, उसमें मैं समझाऊंगा तुम्हें ड्रॉपर्स का क्या सिचुएशन है। यदि आपने ड्रॉप लिया था, 2020 पास आउट हो, 2019 पास आउट हो, तो आप कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज में एलिजिबल हो। बेसिकली वो एनटीए डिसाइड नहीं करता कि आप एलिजिबल हो या नहीं हो, वो कौन डिसाइड करता है? वो यूनिवर्सिटी डिसाइड करती है। तो Delhi University का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं शाम को ही, अभी दोपहर को, शाम को बोले जा रहा हूं, शाम को तो लाइव आऊंगा ही, दोपहर को अभी 12 बजे लाइव आऊंगा, तब भी आप मेरे को चेकआउट कर सकते हो। अच्छा, what programs, what program, what programs are offered? Basically BA, BSc, BCom, BA LLB. कुछ कुछ यूनिवर्सिटीज में बीएलएलबी को बोला जाता है कि वो अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है, फॉर एग्जांपल BHU. अब जैसे Delhi University का एलएलबी का जो प्रोग्राम है वो पोस्ट ग्रेजुएट का प्रोग्राम है, अंडर ग्रेजुएट का प्रोग्राम नहीं है। तो कहने की बात इतनी सी है, कौन कौन से प्रोग्राम्स ऑफर्ड हैं इन CUET 2022 यूजी प्रोग्राम्स, लिख लो ओनली यूजी प्रोग्राम्स। अब ये अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम कौन से यूनिवर्सिटी के अंदर आप अप्लाई कर रहे हो उसके ऊपर डिपेंडेंट है। फॉर एग्जांपल अगर आप एलएलबी देना चाह रहे हो तो Delhi University का एलएलबी का प्रोग्राम यूजी नहीं है, पीजी प्रोग्राम है। But LLB, BA LLB programme BHU का हमारा अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है, तो उस केस में सिर्फ और सिर्फ यूजी प्रोग्राम्स के ऊपर फोकस किया गया है। इसमें और भी बोल रखा है कि अगर आपको एलिजिबिलिटी टेस्ट करनी है, पता करना है Syllabus में आपको अटेम्प्ट क्या करना है, Paper Pattern इतना बड़ा है, समझना है कि पढ़ना कैसे है, तो आपको टेस्ट के लिए information bulletin of admission to under graduate programs of desired, desired मतलब कौन सी चाहत है तुम्हारी, कौन सी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेना चाहते हो, उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको पता होना चाहिए। देखो यार, हमारे पास ये तो आ गया कि Paper Pattern क्या है, पढ़ना कैसे है, डेट्स क्या होने वाली है, बट ये नहीं आया कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होने वाला है। यदि कोई स्टूडेंट इकोनॉमिक्स ऑनर्स करना चाहता है Delhi University के अंदर, तो उसको डोमेन के अंदर क्या देना है, general test के अंदर क्या देना है, ये अभी क्लैरिटी नहीं है। ये क्लैरिटी कब आएगी? जब Delhi University का इंफॉर्मेशन ब्रोशर 2022 रिलीज होगा। वो सेम बात यहां पे लिख रखी है कि भाई एलिजिबिलिटी के पर्पज से टेस्ट में आपको अटेम्प्ट क्या करना है, you have to refer to under graduate programs. उनका एक इंफॉर्मेशन बुलेटिन निकलता है, हर एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी का अलग निकल रहा होगा। The details of the programs, कौन से कौन से यूनिवर्सिटी कौन कौन से प्रोग्राम्स ऑफर करती है, वो उनकी रिस्पेक्टिव वेबसाइट में यहाँ पे मिलने वाली है। ये सारी की सारी जो मैं इंफॉर्मेशन आपके पास लेके आ रहा हूं एनटीए की ऑफिशियल ब्रोशर में मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप पे अपलोड कर दिया, प्लीज उसको जाके चेकआउट कर लेना, ठीक है जी। अच्छा, डेट्स क्या है ध्यान से समझो।
आपके पास जो एप्लीकेशन फॉर्म है यार वो रियलिटी में फर्स्ट अप्रैल से दिखना शुरू हो जाएंगे। However, application starts from 2nd April 2022. The link for the same will be available. अच्छा, वेबसाइट, कौन सी वेबसाइट पे जाके हमें रजिस्टर करना है? पहली बात तो यही मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको CUET के फॉर्म्स भरने हैं। बी रेस्ट अश्योर्ड, जैसी फॉर्म्स निकलेंगे मैं आपके पास एक वीडियो लेके आ जाऊंगा, 5-6 मिनट की वीडियो की, इतना टफ सिचुएशन होगी नहीं, मैं इतना काम आपका आसान कर दूंगा, आपको इधर उधर भटकने की जरूरत ही नहीं है। बट ये वेबसाइट जाननी बहुत ज्यादा जरूरी है। लिख लो CUET, cuet.samarth.ac.in, cuet.samarth.ac.in। और सभी स्टूडेंट्स, जितने भी 200-250 स्टूडेंट्स यहाँ पे मेरे को देख रहे हैं, सेशन को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दो CUET की कंप्लीट इंफॉर्मेशन। मैं आपके पास CUET की फ्री क्लासेस लेके आने वाला हूं। एक टैग कर रखा है मैंने यहाँ पे चैनल CUETLearnKaroClasses, उसको जाके सारे सब्सक्राइब कर लेना। एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट तुम्हारे, तुम्हारे पास आने वाली है, वेट करो। cuet.samarth.ac.in. Candidates who wish to appear for CUET UG 2022, they are advised to go through the required eligibility, the eligibility criteria of the desired university or universities for selecting the options from UG programs being offered. Basically ये बोल रहे हैं कि हर एक यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाके आपको चेक करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल आप जिस, जिस कोर्स में अप्लाई करना चाहते हैं, पहली बात तो हमारे लैंग्वेज में उसको कोर्स बोलते हैं, यूनिवर्सिटीज की लैंग्वेज में उसको बोलते हैं प्रोग्राम। किस प्रोग्राम के अंदर आप अप्लाई करने जा रहे हो उसके अकॉर्डिंग डिपेंड करेगा कि आप कौन सा सेक्शन दे रहे हो। तो आप बोल रहे हो कि भाई, कि भाई सेक्शन सेक्शन की आप बात कर रहे हो, तो एक बार Paper Pattern समझा देते हैं, Paper Pattern की बात कर लेते हैं। अच्छा, आपकी एप्लीकेशन विंडो कब से कब तक खुली रहेगी? सेकेंड अप्रैल से, लिख लो, सेकेंड अप्रैल से लेकर आपके पास थर्टीएथ अप्रैल तक फॉर्म्स खुले रहेंगे CUET के, तब तक आप भर सकते हो। ये टाइमलाइन एनटीए ने प्रिस्क्राइब कर दी है। अब Syllabus के बारे में आ जाते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट, लिख लो भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है ये, इसको समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी का आंसर, इसी, इसी चीज को समझ के तुम्हें तुम्हारा आंसर मिलेगा कि यार स्ट्रीम चेंज कर सकते हैं या नहीं कर सकते, और मैं एलिजिबल हूं किसी कोर्स के लिए या नहीं हूं। फॉर एग्जांपल अभी भी मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स आ रहे हैं, सर मेरे पास मैथ्स नहीं थी, क्या मैं Delhi University के अंदर इकोनॉमिक्स ऑनर्स के लिए एलिजिबल हूं? मेरा आंसर है नहीं, आप एलिजिबल नहीं हो। अगर आपके पास मैथ्स नहीं थी तो आप क्या बीकॉम ऑनर्स के लिए एलिजिबल हो? नहीं। Delhi University के अंदर बीकॉम ऑनर्स और इकोनॉमिक्स ऑनर्स के लिए आपके पास मैथ्स होनी कंपलसरी है। मैं पीसीएम का स्टूडेंट हूं, क्या मैं इकोनॉमिक्स ऑनर्स परस्यू कर सकता हूं Delhi University से? उसका आंसर है yes. But economics honours pursue करने के लिए क्या आपको कुछ और डोमेन देना पड़ेगा या क्लास ट्वेल्थ का डोमेन देना पड़ेगा? अबे देना क्या पड़ेगा, हमें तो यही नहीं पता। तो अभी आपको नहीं पता, किसी को भी नहीं पता। ऐसे मत समझो कि यार आप अकेले हो, आपको इंफॉर्मेशन नहीं आ रही, नॉलेज नहीं आ रही, अवेयरनेस नहीं आ रही। हर एक स्टूडेंट, हर एक educator for that matter of fact, जो भी इंफॉर्मेशन आ रही है उसको अपने लेवल पे अच्छे से इंटरप्रेट करके तुम्हें बता रहा है। सारी इंफॉर्मेशन अभी आउट नहीं हुई है। एनटीए ने कुछ कुछ हमें Paper Pattern डेट्स के बारे में बताया है, बट यूनिवर्सिटीज जब अपना इंफॉर्मेशन ब्रोशर, एडमिशन ब्रोशर 2022 निकालेगी, जिसके अंदर वो बताएगी कि वो CUET के स्कोर्स कैसे एक्सेप्ट कर रही है, तब हमें पता लगेगा रियलिटी में हमें अटेम्प्ट क्या करना है। हाउएवर इन्होंने जो Paper Pattern है वो फोर सेक्शंस के अंदर प्रिस्क्राइब कर रखा है। सेक्शन वन ए के अंदर आपके पास लैंग्वेजेस हैं जिसके बोलते हैं हम लैंग्वेज टेस्ट, थर्टीन लैंग्वेजेस आपको ऑफर करी हुई हैं। सेक्शन वन बी के अंदर नाइनटीन लैंग्वेजेस हैं। सेक्शन थ्री के अंदर आप, सॉरी, सेक्शन टू के अंदर आपके पास यहाँ पे ट्वेंटी सेवन डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स हैं और सेक्शन थ्री के अंदर आपके पास general test है जिसको हम बोलते हैं जनरल एप्टीट्यूड। इनमें से कोई भी सेक्शन मैंडेटरी नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे थे अभी तक, अभी तक थोड़ी मिसकंफ्यूजन थी, यार सर ये बताओ कि general test, जो general aptitude test है वो कंपलसरी है या नहीं है। मैं आपको बताता हूं, ये भी कंपलसरी नहीं है, सेक्शन टू भी कंपलसरी नहीं है, सेक्शन वन बी भी कंपलसरी नहीं है, सेक्शन वन ए भी कंपलसरी नहीं है। कुछ भी कंपलसरी नहीं है, कुछ भी मैंडेटरी नहीं है। देखो यहां पे लिख रखा है, ये मेरी लैंग्वेज नहीं है, एनटीए की लैंग्वेज है, उसको मैं इंटरप्रेट करके बता रहा हूं तुम्हें क्या बोल रहे हैं। वो बोल रहे हैं choosing options from each section is not mandatory. जरूरी नहीं है कि आप चार के चार दो ही दो, जरूरी नहीं है कि आप डोमेन स्पेसिफिक दो, जरूरी नहीं है कि आप सिर्फ और सिर्फ general test दो, जरूरी नहीं है कि आप वन भी आपको देना ही देना है। वो बोल रहे हैं ये डिपेंड करेगा, choices should match the requirements of desired university. Again इन्होंने यूनिवर्सिटी के ऊपर थोप दिया भाई सब कुछ। उन्होंने बोला भाई हम तो पेपर करवाएंगे, हम एक पैटर्न तुम्हें डिस्कस कर सकते हैं, डिस्क्लोज कर सकते हैं, यूनिवर्सिटी की क्या रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप सेक्शंस अटेम्प्ट करना शुरू करोगे। क्या ये बात सही है? फॉर एग्जाम्पल Delhi University बोलती है हम अपने स्टूडेंट्स जो पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं उनको हम बोल रहे हैं कि आपने जो क्लास ट्वेल्व में सब्जेक्ट्स पढ़े थे वो तो दे ही दो। इसका मतलब क्या है, डोमेन स्पेसिफिक आपको देना है। क्लास ट्वेल्व में जो आपने पढ़ा वही डोमेन में दे दिया। मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूं, इसको मेरी ऑफिशियल स्टेटमेंट मत मान लेना कि सर ने बोला था पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के लिए ये देना है। अगर मान लो किसी का पीसीएम है और पीसीएम वाला स्टूडेंट पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स में जाना चाहता है तो वो जा सकता है। पहली बात तो मैं बताता हूं हंड्रेड परसेंट जा सकता है, एलिजिबिलिटी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बट बात आ जाती है डोमेन वो कौन से देगा, क्या वो पॉलिटिकल साइंस देगा या वो पीसीएम देगा। मान लो Delhi University बोलती है नहीं नहीं आपको तो पीसीएम देना है डोमेन स्पेसिफिक में, एक लैंग्वेज टेस्ट दे देना हिंदी इंग्लिश या जो भी ओडिया मलयालम पंजाबी में जो भी आपके पास थर्टीन लैंग्वेजेस है। थर्टीन लैंग्वेजेस कौन सी है अभी मैं बताता हूं, बट थर्टीन लैंग्वेजेस में से जो भी लैंग्वेज आपको चूज करनी है आप उसके अंदर लैंग्वेज टेस्ट दे दो, डोमेन दे दो जो आपने क्लास ट्वेल्व में पढ़े थे, और एक general test कंपलसरी है पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के लिए देना ही देना है। तो उस केस में आप ये तीन सेक्शन अटेम्प्ट कर रहे होगे। बहुत बहुत सारे कोर्सेज जैसे French honours, German honours, Italian honours Delhi University के अंदर भी प्रोवाइड किए जाते हैं। तो उसके अंदर Delhi University बोलेगी कि सर यहाँ पे जो फ्रेंच जर्मन नाइनटीन लैंग्वेजेस में से अवेलेबल है वो आपको देना ही देना है। तो ये डिपेंड करेगा कोर्स टू कोर्स की उसकी क्या रिक्वायरमेंट है। इन शॉर्ट मैं ये बताना चाह रहा हूं, हर एक यूनिवर्सिटी अपने कोर्स के अगेंस्ट वो क्या पेपर एक्सपेक्ट कर रही है स्टूडेंट से, क्या आपकी डिजायर्ड कोर्स है, क्या आपका डिजायर्ड प्रोग्राम है, डिजायर्ड यूनिवर्सिटी है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप इन चार सेक्शन में से क्या देने वाले हैं। इन चार सेक्शन में से कुछ भी मैंडेटरी नहीं है, वो एनटीए ने ऑब्वियसली यहां पे बोल दिया।
अब थोड़ा डिटेल सिलेबस की अगर मैं बात करूं तो मैंने आपको बताया सेक्शन वन ए, पहली बात तो सेक्शन वन ए और वन बी दोनों लैंग्वेज टेस्ट है। सेक्शन वन ए के अंदर आपके पास थर्टीन लैंग्वेजेस हैं। थर्टीन लैंग्वेजेस कौन कौन सी है? देखो यार, ये Paper Pattern आया था कल, ये तो मैं एक हफ्ते पहले से ही बता चुका हूं तुम्हें। क्यों? मेरी बहुत सारी professors from Central University of Haryana, Central University of Punjab, उनसे बात हो रही थी। ये Paper Pattern रियलिटी में एक हफ्ते पहले रिलीज हो गया था among the professors. Official NTA ने आज रिलीज करा है, ठीक है जी। तो थर्टीन लैंग्वेजेस में से कोई ना कोई एक आपको देनी है। रियलिटी में यार अभी नंबर नहीं, नंबर की बात नहीं करते, अभी सिर्फ इतना समझ लो, सेक्शन वन ए के अंदर थर्टीन आपके पास लैंग्वेजेस होंगी। थर्टीन लैंग्वेजेस कौन कौन सी है ये भी देख लेते हैं एक बार। तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, मराठी, गुजराती, उड़िया, बंगाली, असमीज, पंजाबी, इंग्लिश, हिंदी एंड उर्दू। इसके अंदर सेक्शन वन ए के अंदर आपके पास फिफ्टी क्वेश्चंस आ रहे होंगे, जिसमें से सिर्फ और सिर्फ आपको फोर्टी अटेम्प्ट करने हैं। यहां लिख लो, इन्होंने शायद इंफॉर्मेशन देने भूल गए, ये एमसीक्यू बेस्ड होने वाला है, सब्जेक्टिव नहीं होगा। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? This is going to be MCQ based, this is going to be MCQ based, subjective paper नहीं होगा। लिख के कुछ नहीं आना, टिक करके आना है। सीबीटी मोड में होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिख लो, CBT computer based test mode में होगा। आप एक सेंटर में जाओगे, एक ऑफलाइन सेंटर में जाओगे, वहां पे आपका एग्जाम ऑनलाइन हो रहा होगा, एक सिस्टम आपको प्रोवाइड किया जाएगा। अगेन ये पर्टिकुलर सेक्शन आपके पास 45 मिनट्स का होने वाला है। ये सिर्फ और सिर्फ सेक्शन वन ए की बात कर रहा हूं। किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे एक बहुत बढ़िया वीडियो मैं आज शाम को इसी चैनल पे आपके पास लेके आ रहा हूं, जिसमें हमारी यार एक बहुत बढ़िया टीचर है, हमारी साथ मेरी फ्रेंड है और मेरे साथ जुड़ी हुई है, Saumya Kapil ma'am. She is going to tell you कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के अंदर ये फैक्चुअल, लिटरेरी, नैरेटिव, ये किन प्रकार के क्वेश्चंस, भिन्न भिन्न प्रकार के क्वेश्चन आपके पास आएंगे, तो कैसे क्वेश्चंस आ रहे होंगे। शाम को इस पर्टिकुलर सेक्शन वन ए के ऊपर एक बहुत बढ़िया सेशन होने वाला है, प्लीज उसको जाके देखना। शाम को छह बजे रिलीज हो जाएगा इसी चैनल पे। अब सेक्शन वन बी की बात करें, अगेन ये नाइनटीन लैंग्वेजेस यहां पे ऑफर करी गई हैं। ये नाइनटीन लैंग्वेजेस और ये थर्टीन लैंग्वेजेस बहुत डिफरेंट हैं। क्यों, मैं दिखा देता हूं। ये नाइनटीन लैंग्वेजेस के नाम ये रहे: French, Spanish, German, Nepali, Persian, Italian, Arabic, Sindhi, Kashmiri, Konkani, Bodo, Dogri, Maithili, Manipuri, Santhali, Tibetan, Japanese और रशियन और चाइनीज। थर्टीन लैंग्वेजेस वन ए की अलग है, नाइनटीन लैंग्वेजेस वन बी की अलग है। इसके अंदर भी आपके पास सेम पैटर्न है, फिफ्टी क्वेश्चन दिए जाएंगे, in which you only have to attempt forty questions. Fifty questions in total दिए जाएंगे, फोर्टी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड क्वेश्चन आ रहे होंगे, अगेन फोर्टी फाइव मिनट्स दिए जाएंगे वन बी में। अगर कोई स्टूडेंट वन ए और वन बी दोनों देना चाहता है तो वो दे सकता है, फोर्टी फाइव मिनट्स दिए जाएंगे फॉर ईच लैंग्वेज। अच्छा, एक और यहां पे मैं आपको क्लॉज बता देता हूं, इन्होंने यहां पे कुछ आगे इंस्ट्रक्शन लिख रखा है, पर मैं, मैं वो तो पढ़वा ही दूंगा तुम्हें, बट यहां पे भी मैं तुम्हें बता देता हूं कि वन ए और वन बी में टोटल मिला के आप मैक्सिमम थ्री लैंग्वेजेस चूज कर सकते हो।
मैक्सिमम थ्री लैंग्वेजेस आप चूज कर सकते हो वन ए और वन बी को मिलाकर। तो इन दैट केस अगर कोई तीन के तीन लैंग्वेजेस के अंदर अपना एग्जाम देता है तो 45 इंटू थ्री उसको उतने मिनट्स यहां पे दिए जाएंगे सेक्शन वन ए और वन बी को मिलाकर। अब हम आ जाते हैं सेक्शन टू, जिसको लेके बवाल मचा हुआ है, भैया क्लास इलेवन का सिलेबस आएगा या नहीं आएगा। 27 डोमेन्स आपके पास यहां पे, 27 डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स आपके पास ऑफर कर रखे हैं, जिसमें हमें यह बता रखा है कि a student can choose a maximum of six domains as desired by the applicable university. Again, ये डोमेन आपको कौन सा देना है, ये जिस यूनिवर्सिटी को आप टारगेट कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग पता लगेगा, उसके अकॉर्डिंग हमें पता लगेगा कौन सा डोमेन हमें देना है। क्या हमने जो क्लास ट्वेल्व में पढ़ा था वो देना है, क्या हमें वो देना है जो जिसके लिए हम ऑप्ट कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल कोई सोशियोलॉजी ऑनर्स के लिए ऑप्ट करना है तो उसको सोशियोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस, इंग्लिश, क्या देना क्या है। कहने के बाद इतनी सी है, ये डोमेन के अंदर ये सिक्स डोमेन्स एट मैक्सिमम आप सिक्स डोमेन्स ऑप्ट कर सकते हो, बट देना कौन सा डोमेन है ये उस पर डिपेंड करेगा कि आप कौन सी यूनिवर्सिटी का कौन सा प्रोग्राम, कौन सा कोर्स टारगेट कर रहे हो। अल्टीमेटली इसके अंदर आपके पास फिफ्टी क्वेश्चन आएंगे, फोर्टी, फोर्टी क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, एमसीक्यू बेस्ड होगा। सिर्फ और सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट है एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस पे आपका एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ ओनली, देखो यहां पे लिख रखा है only class twelfth syllabus only, ये एनटीए का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो मैं आपको बता रहा हूं। Class twelfth NCERT syllabus only के बेसिस पे ही आपको डोमेन के ऊपर जज किया जाएगा। इसमें फॉर ईच डोमेन, देखो यहां पे लिखा हुआ है each domain you are given forty five minutes. For example कोई सिक्स डोमेन देना चाहता है तो उसके फोर्टी फाइव इंटू सिक्स इतने मिनट्स दिए जाएंगे। कोई दो डोमेन देना चाहता है तो उसको forty five into two ninety minutes दिए जाएंगे। कोई चार डोमेन दिया जाता है तो उसको वन एट्टी मिनट्स मतलब तीन घंटे दिए जाएंगे एंड सो ऑन। तो forty five minutes is allocated for each specific domain. ठीक है जी, ये रहे पूरे के पूरे डोमेन स्पेसिफिक। प्लीज इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। और ये जो मैं तुम्हें बता रहा हूं ना, ये हमारे Telegram Channel पे मैं जितनी चीजें यहाँ पे पढ़ाता हूं, जितनी चीजें यहाँ पे बताता हूं, वो Telegram Channel पे मैं अपलोड कर देता हूं। बहुत मेहनत लगी, सुबह से लगे हुए छह बजे से ये पूरा पूरा बनाने में। एक बार स्क्रीनशॉट ले लो इसका, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो। बहुत बढ़िया, लाइक नहीं कर रहे सेशन को। DUJAT होगा, यस डेफिनेटली होगा, DUJAT होगा, बताता हूं उसके बारे में भी। DUJAT होगा, DUJAT होगा, मैं सबको बता देता हूं। DUJAT प्रोफेशनल कोर्सेज के लिए होता है, वो अपनी जगह होगा। CUET, BA, BSc, BCom vocational courses के लिए कंडक्ट करवाया जाएगा। BMS, BBE, BBA, FIA Delhi University के प्रोफेशनल कोर्सेज हैं, उनके लिए DUJAT ही होने वाला है, CUET नहीं होगा, पहले बता रहा हूं तुम्हें। उनके लिए सिर्फ और सिर्फ DUJAT होने वाला है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। डोमेन स्पेसिफिक 27 सब्जेक्ट्स लिख लिए यहाँ पे। इसमें साइंस, कॉमर्स, ह्यूमैनिटीज के मिक्स सब्जेक्ट्स हैं। तुम देख लो तुमने क्लास ट्वेल्थ में कौन सा पढ़ा है। मोस्ट प्रोबेबली ये एनटीए के ऑफिशियल स्टेटमेंट में लिख रखे हैं, उन्होंने जो ब्रोशर निकाला था। Most probably you will be attempting those domains in which you have already given your class twelfth. किसी ने अगर sociology, political science, history, geography और इंग्लिश पढ़ी थी तो उसी डोमेन में उनको देना होगा अपना डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट।
अगर किसी ने पढ़ी थी अकाउंटेंसी, इकोनॉमिक्स, बीएसटी, मैथ्स और इंग्लिश, तो इन्हीं डोमेन्स के अंदर आपको क्या देना पड़ेगा, डोमेन स्पेसिफिक। ये मैंने नहीं बोल रहा, ये एनटीए का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसमें लिखा हुआ है, generally the students who have studied their subjects in class 12th are the same subjects that they have to opt in domain. However, the flexibility is being provided to the university. They also may opt for other domains. For example, BHU बोलता है <clears throat> नहीं यार, अगर आप पीसीएम के स्टूडेंट हो तो आप पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के लिए एलिजिबल तो जरूर हो, बट आपको पॉलिटिकल साइंस एक डोमेन देना पड़ेगा, तभी हम आपका वो स्कोर एक्सेप्ट करेंगे पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स में। BHU ने ये बोल दिया। सिमिलरली अपना Delhi University ने बोला नहीं नहीं, आपको पॉलिटिकल साइंस डोमेन देने की जरूरत नहीं है, आप पीसीएम के स्टूडेंट हो ना, पीसीएम ही दे दो, हम आपके स्कोर्स कैलकुलेट करके पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स में आपको एडमिशन दे देंगे। बहुत सारे, बहुत सारे स्टूडेंट्स को बड़ी अनरियलिस्टिक बात लगेगी कि ये क्या बोल रहे हैं, ऐसा थोड़ा ना होता है कि पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स करनी है तो पॉलिटिकल साइंस के बेसिस पे हमें जज करना चाहिए, पीसीएम क्यों दे रहे हैं डोमेन के अंदर। बट यार पहले से ऐसा ही होता आ रहा है, ये कन्वेंशनल है। अगर तुम्हें स्ट्रीम चेंज करनी है तो it is not necessary for you to ace in that particular subject to prove yourself कि नहीं नहीं मैं तो पॉलिटिकल ऑनर्स के लिए बनाऊं, क्यों बनाऊं, ये देखो जी मैंने मेरे इतने अच्छे मार्क्स लेके आया हूं पॉलिटिकल साइंस के लिए। ये कहीं भी नहीं लिखा है यार इंडियन एजुकेशन सिस्टम में। अगर तुम्हें स्ट्रीम क्रॉस करनी है, you can, you can change your streams, however domain in particular तुम्हें देना कौन सा है वो डिपेंड करेगा, उस वो बेसिकली वो मेजर होगा, वो चॉइस जो है वो पर्टिकुलर सेलेक्ट करी जाएगी बाय द पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी जिसके अंदर आप एडमिशन लेना, सिक्योर एडमिशन लेने की बात कर रहे हो। BHU के कुछ और गाइडलाइंस हो सकती है, Delhi University की कुछ और गाइडलाइन, गाइडलाइंस हो सकती है, एंड सो ऑन। ठीक है जी, बहुत बढ़िया। ये, ये 27 डोमेन्स तुम्हें लिख लिए, बहुत बढ़िया। अब हम आ जाते हैं सेक्शन 3 general test, इसको बोलते हैं जनरल एप्टीट्यूड, इसको बोलते हैं जनरल एप्टीट्यूड। ये अगेन general test जो है वो हर, हर एक प्रोग्राम का या प्रोग्राम्स का यूनिवर्सिटी डिसाइड करेगी कि general test उसको किसी प्रोग्राम के लिए लेना है या नहीं लेना। फॉर एग्जांपल मैथ्स ऑनर्स के लिए Delhi University बोल दे भाई तुम्हें general test देना कंपलसरी है। BHU के लिए बोल दे पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के लिए, BHU पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के लिए बोल दे कि आपको general test देना कंपलसरी है एंड सो ऑन। तो general test कंपलसरी है या नहीं है, देना है या नहीं देना, वो डिपेंड करेगा यूनिवर्सिटी के ऊपर। 75 क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे जिसमें से 60 question you have to attempt. Syllabus यहाँ पे अगेन एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस आपके पास आ रहे होंगे। Syllabus इन्होंने बहुत अच्छे से यहाँ पे डिफाइन कर रखा है। क्या जीके आएगा, current affairs, general, general mental ability, numerical ability, quantitative reasoning, simple application of basic mathematics. Basically numerical ability और क्वांटिटेटिव रीजनिंग का मतलब होता है 8 तक की आपकी जो बेसिक अलजेब्रा हो गई, मेंसुरेशन हो गई, ज्योमेट्री हो गई, percentage, profit and loss, ratio proportion, ratio proportion variation, वो सारे के सारे यहाँ पे आपके पास आ रहे होंगे। और लास्ट में logical and analytical reasoning. 60 minutes देख लो, 60 मिनट्स का यार यहाँ पे होना चाहिए। 60 मिनट्स का ये पूरा पूरा सेक्शन होने वाला है जिसमें 75 क्वेश्चन में से आपको सिर्फ सिर्फ 60 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। ठीक है जी, बात आगे समझ, आगे मूव ऑन करें, बहुत बढ़िया। अब कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन भी दे रखे हैं, जैसे मैंने तुम्हें बताया था सेक्शन 1A और 1B को लैंग्वेज टेस्ट बोलते हैं, जिसके अंदर a candidate can choose a maximum of any three languages from section 1A and 1B combined. One of the languages chosen needs to be in the lieu of domain specific subjects. For example, ये इस, इस स्टेटमेंट का मतलब ये है, अगर आप इंग्लिश ऑनर्स करना चाह रहे हो तो इंग्लिश आपके डोमेन के तरह ट्रीट करा जाएगा। आप समझ रहे हो? फॉर एग्जाम्पल आप पर्शियन ऑनर्स करना चाह रहे हो तो पर्शियन आपके डोमेन की तरह ट्रीट किया जाएगा। उस केस में a student can choose at maximum of 3 languages. मेरे हिसाब से मिनिमम 1 लैंग्वेजेस दे रहे होंगे, 3 लैंग्वेजेस बहुत रेयर बच्चे दे रहे होंगे। Section 2 offers 27 domain out of which a student can choose a maximum of 6 subjects. Minimum की कोई गारंटी नहीं है कि भाई मिनिमम कितने डोमेन देने हैं, देने हैं या नहीं देने। मेरे को मैं दोबारा बता देता हूं, दोबारा रिपीट कर देता हूं, जो मैंने तुम्हें 3 सेक्शन बताए, जो मैंने तुम्हें यहाँ पे तीन ये 4 सेक्शन बताए, इन 4 में से कोई भी मैंडेटरी नहीं है, कोई भी कंपलसरी नहीं है। आगे मूव ऑन करें, चलो। Section 3 comprises general test, general aptitude test section 3 का है। For choosing languages up to 3 from section 1A and 1B and a maximum of 6 domains from section 2 and general test under section 3, the candidate must refer to the requirements of his or her intended university. Again, university के ऊपर छोड़ दिया भाई, जिस यूनिवर्सिटी में आप टारगेट कर रहे हो उसके हिसाब से बताना कि आपको 4 सेक्शन में से क्या देना है, 1A में क्या देना है, 1B में क्या देना है, मैक्सिमम थ्री, 3 आपको लैंग्वेजेस देनी है या नहीं देनी, या मैक्सिमम 6 डोमेन में से आपको देना है या नहीं देना, या आपको यहाँ पे general test देना है या नहीं देना। तो आप हर एक जो आप इंटेंडेड यूनिवर्सिटी का मतलब यह है जो यूनिवर्सिटी आप टारगेट कर रहे हो उसके बेसिस पे पता लगेगा आपको कौन सा सेक्शन देना है, कौन सा सेक्शन नहीं देना। ठीक है जी। और अगेन मैंने तुम्हें बताया मोड ऑफ टेस्ट सीबीटी में होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ऑब्जेक्टिव होगा, सब्जेक्टिव नहीं होगा। कुछ लिख के बड़े-बड़े पन्ने छाप के नहीं आना, बड़ी-बड़ी राइटिंग लिख के नहीं आना। एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट होगा, 4 ऑप्शन दिए जाएंगे या 5 ऑप्शन दिए जाएंगे, उसके बारे में अभी क्लैरिटी नहीं है। नेगेटिव मार्किंग के बारे में क्लैरिटी नहीं है। हाउएवर जो यूजीसी चेयरमैन है वो इतना बोलते हैं कि आपके पास नेगेटिव मार्किंग होगी और CUET के अंदर सिर्फ और सिर्फ स्कोर्स आपके पास आ रहे होंगे। Objective type with MCQ, basically MCQ paper आपका हो रहा होगा, मीडियम 13 लैंग्वेजेस में होने वाला है। ये वही 13 लैंग्वेजेस है जिसमें जेईई मेंस, जेईई एडवांस और नीट कंडक्ट करवाया जाता है। Syllabus आपके पास इन्होंने इन शॉर्ट यहां पे दे रखा है, वो सेम Syllabus है जो अभी हमने डिस्कस किया। और रजिस्ट्रेशन आपके स्टार्ट हो जाएंगे, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे 1 अप्रैल से। बेसिकली 1 अप्रैल से देखना शुरू हो जाएगा कौन सी वेबसाइट पे, C U E T dot samarth dot A C dot in. Second April से थर्टीएथ अप्रैल तक आप CUET फॉर्म्स भर सकते हो। हर एक स्टूडेंट, हर एक स्टूडेंट को, चाहे आप पीसीएम के हो, पीसीबी के हो, पीसीएमबी के हो, commerce with maths, commerce without maths, आप ह्यूमैनिटीज के हो, कोई भी परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट्स आपके पास हो क्लास 12 में, आपको CUET के फॉर्म्स भरने चाहिए। Specially if you are aiming BHU, JNU, Delhi University top 70 college अगर आप टारगेट कर रहे हो। ठीक है जी।
अब अच्छा, कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस और दे रखी है, क्या लेवल ऑफ क्वेश्चंस क्या होगा। पहली बात तो जो डोमेन के बारे में बात करिए वो सिर्फ सिर्फ क्लास ट्वेल्थ बोर्ड्स का Syllabus होगा। और अगर कोई, इन्होंने इतना तक बोल दिया क्लास ट्वेल्थ में अगर कोई अच्छा कर रहा है ना तो वो CUET 2022 के अंदर भी अच्छा करने वाला है। नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स, ये एलिजिबिलिटी की बात कर रहे हैं। नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स मतलब एलिजिबिलिटी। बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हैं, सर हम एलिजिबल है या नहीं है। Delhi University के अंदर आप 2019 से पास आउट हो, 2020 से पास आउट हो, 2021 से 2022 में Delhi University को फर्क नहीं पड़ता, आपको कोई भी डिसएडवांटेज नहीं होती अगर आप गैप ईयर के स्टूडेंट हो, मैं आपको बता देता हूं। हाउएवर एक डिटेल्ड डिस्कशन Delhi University के पर्सपेक्टिव से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, मैं आज दोपहर को 12 बजे लेने वाला हूं, प्लीज सारे जाके मेरे को ज्वाइन कर लेना और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहां पे नोटिफिकेशन आ जाएगी आपके पास। इन्होंने बोल रखा है कि यूनिवर्सिटी परमिट अगर करती है स्टूडेंट्स को तो वो एलिजिबल है CUET देने के लिए। मान लो Delhi University के अंदर अगर आपको एम करना है और आपको कंफ्यूजन हो रही है सर मैं एलिजिबल हूं या नहीं हूं, तो Delhi University के अंदर आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखना पड़ेगा। BHU के अंदर अगर आपको अप्लाई करना है तो BHU का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखना पड़ेगा एंड सो ऑन। इसमें बोल रखा है if the university permit, अगर यूनिवर्सिटी परमिट करती है तो ऑब्वियसली आप CUET देके एलिजिबल हो। Choice of languages and subjects, again ये बोल रखा है जनरली, देखो ये वही स्टेटमेंट है जो मैं तुम्हें बता रहा था, ये वही स्टेटमेंट है। Generally the languages subjects chosen should be the ones that a student has opted in his latest class 12 board examination. Generally तो ये बोल रहे हैं कि आपको वही लैंग्वेज और वही सब्जेक्ट्स चूज करनी चाहिए जो आपके क्लास 12 के Syllabus में ऑलरेडी आप पढ़ के आ चुके हो। However if any university permits any flexibility, अगर कोई यूनिवर्सिटी कोई और डोमेन कोई और लैंग्वेज तुम्हें परमिट कर देती है कि नहीं नहीं अगर आप Commerce के स्टूडेंट हो और अगर आपको हिस्ट्री ऑनर्स करनी है तो आपको हिस्ट्री का एक डोमेन देना पड़ेगा, अगर कोई यूनिवर्सिटी ऐसा डिमांड कर रही है तो आपको हिस्ट्री का डोमेन चूज करने से कोई नहीं रोका जा रहा, आपको फुल फ्लेक्सिबिलिटी यहां पे दे रखी है। और इन्होंने एक और बात बोल रखी है, अगर आपके 27 डोमेन में 27 डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट सबने देख लिए, सबने स्क्रीनशॉट ले लिया, 27 डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट में अगर कोई ऐसा सब्जेक्ट है, फॉर एग्जांपल आपने क्लास ट्वेल्व में कुछ पढ़ा, वो 27, 27 डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स में है ही नहीं, तो उस केस में क्या करो, तो ये बोल रहे हैं जो उसका नियरेस्ट, देखो यहां पे क्या बोल रखा है, being offered the candidate may choose the subject closest to his choice. For example आपने अगर बायोकेमिस्ट्री पढ़ रखी है और बायोकेमिस्ट्री है ही नहीं, मान लो एक परसेंट बायोकेमिस्ट्री 27 डोमेन्स में है ही नहीं, तो आप बायोलॉजी चूज कर सकते हो। तो आपको क्लोजेस्ट सब्स्टिट्यूट चूज करना है उस केस में। वेबसाइट का नाम दे दिया, अब आपको क्या करना है, कमेंट करके अपनी जितनी भी क्वेरीज हैं यार वो लिखनी है। मैं एक बहुत जल्दी लाइव क्यू एंड ए सेशन ले रहा हूं जिसमें मैं आप सबकी क्वेरीज देख के आप सबका जवाब दे रहा हूं। बहुत बढ़िया। सब पेपर का लेवल कैसा होगा? सान्या, पेपर का लेवल मुझे ऐसा लगता है मॉडरेट डिफिकल्टी का होगा। उसका रीजन यार छोटा छोटा इतना सा है कि ultimately they are going to test you on something. और Delhi University में अगर आपको नॉर्थ कैंपस कॉलेजेस एम करने हैं, बीयू BHU का मेन सेंट्रल कैंपस अगर आपको एम करना है तो उस केस में थोड़ा तो डिफिकल्टी लेवल वो रखेंगे, इतना इजी पीजी पेपर नहीं होने वाला मेरे अकॉर्डिंग। पेपर अच्छे लेवल का होगा, आपको मेहनत करके स्कोर करना पड़ेगा। बात यहां पे यह है, क्लास ट्वेल्थ से हटकर, क्लास ट्वेल्थ सब्जेक्टिव था, ये ऑब्जेक्टिव है। क्लास ट्वेल्थ में पांच दिन तुम पांच पेपर देते थे, CUET is going to be one day exam, तो वो मेंटल प्रेशर ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। Professor Yogesh Singh, vice chancellor of Delhi University, उन्होंने ये भी बोला कि आइडियल सिनेरियो में नेक्स्ट ईयर से from 2023 CUET will be conducted twice a year. तो वो क्यों करना चाह रहे हैं? ताकि स्टूडेंट्स का प्रेशर कम हो सके। तुम्हारी यार जितनी भी क्वेरीज है एक बार मेरे को कमेंट करके बताना, मैं तुम सबका रिप्लाई लेके आ रहा हूं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया Delhi University का अभी 12 बजे हम डिस्कस करने वाले हैं। सेशन को सारे लाइक कर दो और सारे के सारे लर्न करो तो लाइव लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लो for free and paid batches. अभी मैं यहाँ पे कोई बैच लॉन्च नहीं कर रहा, अभी यार बहुत सारे स्टूडेंट्स नर्वस है, उनको एंशियस हो रहे हैं बहुत ज्यादा। मैं आप सबकी दुविधा कम करने आया हूं, ये समझा के कि नोटिफिकेशन बोल क्या रहा है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है क्या, आप एलिजिबल हो या नहीं हो। Delhi University के हर एक कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं अभी 12 बजे डिस्कस करने वाला हूं, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। लर्न करो तो live learning app absolutely free of cost application है, एप्लीकेशन डाउनलोड करो, फ्री रिसोर्सेज आपको मिलेंगे। CUET का Syllabus मिल जाएगा, Paper Pattern मिल जाएगा, जो मेरी Delhi University की बहुत सारी बनाई हुई वीडियोस है वो वो वहां पे आपको मिल जाएगी। मैं आज क्या करने वाला हूं, एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ की हर एक स्टूडेंट को पीडीएफ फॉर्मेट में फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है इंटरनेट पे, हमारी एप्लीकेशन पे अपलोड कर दूंगा, कोई भी जाके उसको डाउनलोड कर सकता है अपने फोन में और प्रिंट करवा सकता है। तो लर्न करो तो लाइव लर्निंग ऐप सारे डाउनलोड कर लेना और लेटेस्ट नोटिफिकेशंस के लिए लिख लो गोकुल विद gokul chhabra, मेरा खुद का यार Telegram Channel है, उसमें 19,000 प्लस एस्पिरेंट्स हमारे साथ जुड़ रखे हैं, बहुत बड़ा ग्रुप है, largest community on for of CUET aspirants 2022। Definitely आप उसको ज्वाइन करो, Gokul with Gokul Chhabra, free of cost है, कोई भी जाके ज्वाइन कर सकता है। और ये लिख लो मेरा नंबर 6397662212, 6397662212। टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, क्योंकि नेक्स्ट मैं लाइव कब कब आने वाला हूं, ये जो मैंने अभी पढ़ाया, ये जो मैंने तुम्हें अभी बताया, इन सब की पीडीएफ, पीएनजी, इमेजेस, वीडियोस, वो सारी की सारी आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगी।